नमस्कार दोस्तों दोस्तों यदि आपका भी बैंक अकाउंट Sbi के अंदर है तो दोस्तों कैसे आप अपने Sbi bank account की जो स्टेटमेंट है कैसे उसे डाउनलोड कर सकते हैं या फिर m passbook कैसे डाउनलोड कर सकते हैं एंड उस फाइल को डाउनलोड करने के बाद एक पीडीएफ के रूप में मिलता है, उसका पासवर्ड क्या होता है, उसके अंदर पासवर्ड लगा होता है, उसे कैसे आप ओपन कर सकते हैं, वो सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। यदि आपको भी जानना है तो हम वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। तो दोस्तों मैं हूँ प्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Choubey Ji Technical. दोस्तों आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। तो दोस्तों अपनी m passbook download करने के लिए Sbi के सबसे पहले आपके पास तो होना चाहिए योनो Sbi ऐप, जिसके अंदर आपका मोबाइल बैंकिंग यानी कि यूज़र नेम और पासवर्ड आपको पता होना चाहिए, तभी आप ये काम कर सकते हैं। नहीं पता है तो मेरी पिछली वीडियो देखकर उसको मैं दे दूंगा, उन्हें देखकर आप आराम से इन्हें कर सकते हैं लॉगिन। चलिए हम इसको ओपन करते हैं। यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस नजर आता है। चलिए हम इसके अंदर लॉगिन कर लेंगे। यहाँ पर दोस्तों जैसे आप अपने योनो Sbi ऐप में आते हैं, देखिए पहले से इस ऐप का जो डैशबोर्ड है, मतलब लुक सिस्टम है, सब कुछ बदल गया है। अब आते हैं यहाँ पर आने के बाद अपना m passbook या फिर स्टेटमेंट डाउनलोड करने के लिए आपको अपने अकाउंट वाले इस पर क्लिक करना होगा। एंड जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपके अकाउंट का बैलेंस नज़र आ जाएगा। एंड यहाँ पर एक तीर वाला आइकन नज़र आ रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए जब आएंगे तो आपको यहाँ पर आपकी सारी स्टेटमेंट दिखाएगी। एंड स्टेटमेंट के अंदर क्या होता है, जैसे कि आपको अब डाउनलोड करना है अपनी पासबुक को, तो यहाँ पर देखिए एक पासबुक का आइकन नज़र आ रहा होगा जस्ट पास में, और एक एक और पास में ऑप्शन नज़र आ रहा होगा यहाँ पर मैसेज का। तो यदि आप अपनी स्टेटमेंट को ईमेल के द्वारा चाहते हैं तो इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए, अपने आप ईमेल चली जाएगी, उसे आप डाउनलोड कर लीजिएगा। और चाहते हैं हाथों हाथ डाउनलोड करना तो आप पासबुक को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसके ऊपर पासबुक के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए मैं क्लिक करता हूँ, क्लिक करते ही हमारी पासबुक डाउनलोड हो जाएगी। और यहाँ पर ऐसे बताया जा रहा है कि आपकी पासबुक डाउनलोड हो गई है, लेकिन उसके अंदर एक पासवर्ड लगा है। और पासवर्ड क्या होगा, पासवर्ड के रूप में आपका होगा आपकी date of birth का शुरुआती चार अक्षर। यदि आपका date of birth है दो पाँच उन्नीस सौ इक्यानवे तो आपका ऐसे लिखा जाएगा जीरो दो जीरो पाँच, ठीक है, शुरुआत के दो ये लिखे जाएंगे। उसके बाद फिर एक एट द रेट लगाया जाएगा, एट द रेट मतलब इसको बोलते हैं जो ऐसे करके ऐसे बनता है ना, उसको एट द रेट, ये अपने आप लिखना है आपको। और लिखने के बाद अब फिर आपको आपके मोबाइल नंबर का लास्ट का चार डिजिट, देखिए जैसे मोबाइल नंबर आपका ये है और लास्ट में आपके जो भी चार डिजिट डिजिट आते हैं वो एट द रेट के बाद आपको लिखने होंगे। चलिए हम ओके पे क्लिक करते हैं। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए एक बार हम ओके पे क्लिक कर देते हैं, हमारी फाइल डाउनलोड हो चुकी है। उसे ढूंढने के लिए क्या करना, आपके मोबाइल के अपने फाइल मैनेजर में जाना है। तो मेरी यहाँ पे फाइल, यहाँ पे देखिए फाइल मैनेजर ऐसे लिखा नजर आ रहा है, ये आपको ढूंढ लेना है अपने मोबाइल के अंदर एंड इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपकी लेटेस्ट जो भी होगी, यहाँ पर दोस्तों आपको अपने अकाउंट स्टेटमेंट इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए पासवर्ड मांग रहा है। पासवर्ड में क्या देना है आपको, अपने date of birth का शुरुआती जो भी होता है ऐसे करके, जैसे मान लीजिए आपकी date of birth ये है, देखिए स्क्रीनशॉट भी दिखा रहा हूँ, ऐसे सेम टू सेम दर्ज कर लीजिए। तो हम जैसे कि जो भी आपकी date of birth है उसको यहाँ पे आप दर्ज कीजिए और date of birth का मंथ और दिन दोनों दर्ज करने के बाद, दिन और मंथ दर्ज करने के बाद एट द रेट लगाना है और आपके मोबाइल नंबर का लास्ट के चार डिजिट जो है वो दर्ज करने हैं, फिर ओपन पे क्लिक करना है। आपकी जो देखिए स्टेटमेंट वाली फाइल है डाउनलोड हो चुकी है, आपके पूरे अकाउंट की डिटेल सबसे ऊपर नज़र आ जाएगी। ये भी m passbook की तरह काम करता है और नीचे आपकी अकाउंट की डिटेल आ जाएगी। अब कहीं पर भी यदि आपको काम पड़े तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसे आप प्रिंट आउट भी आराम से निकलवा सकते हैं, किसी को भी भेज कर, यदि आपके पास प्रिंटर है तो खुद आप भी निकलवा सकते हैं। तो दोस्तों आपको मैंने बता दिया है कैसे आप अपने Sbi account की m passbook और स्टेटमेंट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। ये दोस्तों आपको जानकारी वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। बाकी दोस्तों आपको योनो Sbi से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या फिर आपको स्टेटमेंट डाउनलोड करने में कोई भी समस्या आ रही हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने सुझाव को रख सकते हैं या फिर आप हमसे डायरेक्ट Instagram पर भी संपर्क कर सकते हैं, नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों मिलते हैं इस वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।